नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने यूट्यूब चैनल Desh ki Saan Hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम कोई सी भी फसल लगाते हैं, चाहे खरीफ में सोयाबीन ले लो या फिर कोई सी भी हम फसल लगाते हैं, उसमें हमें कीटों से लड़ना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। हमें कीटों के का सामना करने में बहुत परेशानी आती है। वैसे तो दोस्तों बहुत सारी रासायनिक दवाइयाँ हैं जिनसे कि हम स्प्रे करके कीटों पर नियंत्रण पा सकते हैं, पर दोस्तों उनका बहुत सारा नुकसान भी है, कुछ आर्थिक नुकसान भी है क्योंकि वो बहुत महंगी आती हैं और उनका स्प्रे करने पर हमें बहुत सारा खर्चा करना पड़ता है दोस्तों। और उनका कुछ स्वास्थ्य पर भी हमारे विपरीत प्रभाव पड़ता है, जैसे कि कैंसर जैसी बीमारियां उनसे पनप रही हैं, तो उनसे बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। तो उन, उनसे बचने के लिए हम कुछ जैविक उपाय अपना सकते हैं, जैविक खेती की ओर बढ़ सकते हैं और इन कीटों पर हम नियंत्रण भी कर सकते हैं और हमारी फसल को सुरक्षित भी रख सकते हैं, उत्पादन भी अच्छा ले सकते हैं कम खर्चे में, और उनका हमारे स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव भी नहीं पड़ेगा दोस्तों। तो ऐसा हम क्या करें उसके लिए हम आगे बात करने वाले हैं दोस्तों। तो उसके लिए हमें हमारी जो मेन या मुख्य फसल है उसके आसपास एक जाल बिछाना पड़ेगा, या एक ऐसा कह सकते हैं हम जैविक उपाय हैं जिसमें कि मेन फसल या मुख्य फसल के आसपास जाल के रूप में एक दूसरी फसल भी लगा दी जाती है, जिस पर कि कीट आकर्षित होकर मेन फसल को नुकसान न पहुंचाकर आसपास की जो फसल होती है उसकी तरफ आकर्षित हो जाते हैं दोस्तों। तो उसके बारे में पूरी बात करेंगे कि इसके क्या-क्या लाभ हैं, इसे हम कैसे अपना सकते हैं और हमें कौन-कौन सी फसलें लेनी है जो कि ट्रैप के रूप में या जाल के रूप में काम कर सकती हैं, तो उसके बारे में पूरी बात करेंगे। उससे पहले दोस्तों आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे, जिससे कि आप तक हमारी जानकारी जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें दोस्तों, और वीडियो में अंत तक बने रहे ताकि आप पूरी जानकारी से अवगत हो सके दोस्तों। तो दोस्तों सर्वप्रथम हमें समझना होगा कि जो जाल फसल या Trap crop या अंतर फसल या inter crop क्या होती है। तो जाल फसल या जो Trap crop होती हैं वो हमारी जो मेन फसल होती है उसके आसपास बॉर्डर पर लगा दी जाती हैं दो, दोस्तों। और जो अंतर फसल होती हैं या inter crop होती हैं वो जैसे कि हमारी फसल होती है उसमें ही बीच बीच में लगा दी जाती है, उसको inter crop कहते हैं दोस्तों। दोस्तों ये जाल हम सभी तरह की फसलें जो रबी हैं या खरीफ हैं सारी फसलों में लगा सकते हैं, लहसुन प्याज की फसलों में भी लगा सकते हैं। पर दोस्तों अभी हम बात करेंगे सोयाबीन की फसल में। तो सोयाबीन की फसल में जो Trap crop होती हैं जो कि बॉर्डर पर लगाई जाती हैं उसमें हम गेंदा ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों गेंदा होता है वह उस पर दोस्तों जो रस चूसक कीट होते हैं वो आकर्षित होते हैं। तो वो रस चूसक कीट गेंदे पर आकर्षित हो जाएंगे और हमारी जो क्रॉप होगी सोयाबीन की उस पर आकर्षित नहीं होंगे, और जिससे कि हमें गेंदे की फसल पर ही स्प्रे करना पड़ेगा, जिससे कि हमें पूरे एरिया हमारा सोयाबीन का जो मेन फसल है उस पर नहीं करना पड़ेगा और उनका प्रकोप सिर्फ गेंदे की फसल में ही हमें देखने को मिलेगा दोस्तों। और एक होती है अंतर क्रॉप जो कि फसल के बीच में लगा सकते हैं। तो जैसे सोयाबीन की फसल है उसमें हम अरहर और मूंगफली की फसल अंतर क्रॉप के रूप में लगा सकते हैं, जिसमें कि हमें तीन पंक्ति सोयाबीन की लगानी है और एक पंक्ति अरहर या मूंगफली दोनों में से किसी एक की लगानी है। जिससे क्या फ़ायदा होगा दोस्तों कि जो कीट होंगे वो उन फसलों पर आकर्षित ज़्यादा होंगे, क्योंकि सोयाबीन की अपेक्षा उनमें उनको ज़्यादा स्वाद आता है, तो वो हमारी जो मेन फसल होती है उस पर नुकसान नहीं पहुँचाकर उसमें पहुँचाएंगे। और दोस्तों ये जो दोनों फसलें बताई हैं इनका एक लाभ और होगा, क्योंकि इनमें जो नाइट्रोजन पैदा करने की जो गांठें इनके जड़ों में ज़्यादा बनती हैं और ये वातावरण से नाइट्रोजन लेकर नीचे ज़मीन में पैदा करेंगे, जिससे कि हमारी सोयाबीन की फसल को भी नाइट्रोजन की पूर्ति इससे हो जाएगी दोस्तों। तो ये कर सकते हैं। उसके बाद एक और जो ट्रैप फसल होती है अरंडी की फसल, उसको भी हम कैस्टर सीड या अरंडी की फसल को भी हमारी फसल के आसपास लगा सकते हैं, जिससे कि जो पत्ती खाने वाले जो कीट होते हैं, जो पत्ती खाने खाते हैं, वो हमारी सोयाबीन पर ना आकर्षित होकर कैस्टर की तरफ ज़्यादा जाएंगे, क्योंकि कैस्टर की जो पत्तियाँ, नई पत्तियाँ होती है वो ज़्यादा मुलायम सोयाबीन की अपेक्षा होती हैं दोस्तों, तो उस पर आकर्षित होंगे, तो हम उस पर ही हमें स्प्रे करना पड़ेगा, जिससे हमारी फसल सुरक्षित रह जाएगी और जो कीट होंगे वो ख़त्म हो जाएंगे दोस्तों। तो ये भी हम कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके क्या-क्या लाभ है उसकी अगर हम बात करें तो इस क्रॉप को लगाने से हमें दो या तीन तरह के बहुत सारे लाभ हो सकते हैं, पर दो या तीन तरह के मुख्य लाभ हैं कि हमें इस फसल के साथ-साथ में जो दूसरी फसल है उससे भी हम मुनाफा कमा सकते हैं। वो हमारा साइट फसल हो सकती है, उससे भी हम अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं दोस्तों। एक तो ये फ़ायदा है। एक दूसरा फ़ायदा inter crop का ये है कि जो फसल हम मूंग, मूंगफली या अरहर की लगा रहे हैं उससे नाइट्रोजन की उपलब्धता अच्छी होती है, जिससे कि हमें नाइट्रोजन नहीं डालनी पड़ती, तो वो हमारी फसल के लिए बचत हो जाती है। उसके बाद तीसरा फ़ायदा यह है कि हमें जो रासायनिक दवाइयाँ उपयोग करनी होती है वो सिर्फ जो हमारी ट्रैप फसल है उसके ऊपर ही कर सकते हैं, जिससे कि हमारे पूरे प्लांट पर हमें दवाई का स्प्रे नहीं करना पड़ता है और सिर्फ जाल फसल के ऊपर ही स्प्रे करके हम सारे कीटों को कंट्रोल कर सकते हैं। और भी लाभ इसके गिने दोस्तों तो उसमें जो हमारे स्वास्थ्य पर रासायनिक दवाइयों का असर पड़ता है वो भी नहीं पड़ेगा इससे, क्योंकि हम जो मेन हमारी जो फसल है उसके ऊपर हम रासायनिक दवाइयों का उपयोग बिल्कुल कम करेंगे या नहीं करेंगे दोस्तों, जिससे कि हमारे स्वास्थ्य पर जो विपरीत प्रभाव पड़ रहा है वो भी नहीं पड़ेगा दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे सभी फसलों के आसपास हम बॉर्डर फसल या ट्रैप फसल लगाकर हमारी जो खर्चा होता है उसको बचा सकते हैं, हमारे आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ कर सकते हैं और हमारे स्वास्थ्य पर पड़ने वाले विपरीत प्रभावों से भी हम बच सकते हैं दोस्तों। इसके बारे में यदि आपके भी कोई सुझाव हो या जानकारी हो या आपके कोई प्रश्न हो मन में तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें, जिससे कि हम आपकी मदद कर पाएँ और आपके सुझाव होगा तो हम उनका भी स्वागत करेंगे दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें, जिससे कि वो भी लाभ उठा सकें। और खेती से संबंधित अधिक जानकारी, चाहे रबी फसल की हो, खरीफ फसल की हो, प्याज के बारे में हो, प्याज भंडारण के बारे में हो, लहसुन की फसल के बारे में हो, सोयाबीन की संपूर्ण जानकारी की सीरीज हम चला रहे हैं उसकी हो, आप संपूर्ण जानकारी जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल का आइकन होता है वो दबाकर आल पर प्रेस कर दे, जिससे कि आप तक जानकारी जल्दी जल्दी आ जाएगी दोस्तों। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।